BCCI ने आईपीएल के बचे हुए 31 मैचों के लिए यूएई में तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। बोर्ड प्रेसिडेंट सौरव गांगुली और सचिव जय शाह समेत टॉप अधिकारी फ़िलहाल यूएई में हैं। वहीं अब इंग्लैंड के खिलाड़ियों की आईपीएल के दौरान उपलब्धता न होने की खबरों के बीच बोर्ड ने विदेशी खिलाड़ियों पर सख्ती करने की तैयारी कर ली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक यूएई में नहीं आने वाले विदेशी खिलाड़ियों की सैलरी काटी जाएगी। IPL Phase-2 18-19 सितंबर से शुरू हो सकता है। वहीं फाइनल 9-10 अक्टूबर को खेला जा सकता है। पैट कमिंस पहले ही आईपीएल में खेलने से मना कर चुके हैं। अगर ऐसा होता है तो उनकी फ्रेंचाइजी प्रो राटा बेसिस पर उनकी सैलरी का भुगतान करेगी, यानी खिलाड़ी ने जितने मैच खेले होंगे उस हिसाब से उसे सैलरी दी जाएगी। उदाहरण के तौर पर अगर पैट कमिंस आधा सीजन खेलते हैं तो उन्हें उनकी सैलरी का आधा ही हिस्सा मिलेगा। जब कोई खिलाड़ी ऑक्शन में खरीदा जाता है तो उस पर लगी बोली ही उसकी सैलरी होती है। BCCI विदेशी खिलाड़ियों की सैलरी का कुछ परसेंटेज उनके बोर्ड को भी देता है। आईपीएल खेलने वाले खिलाड़ियों को एक सीजन में एक सैलरी 12 महीने के अंदर 3 से 4 इंस्टॉलमेंट पे दी जाती है। खिलाड़ियों के टूर्नामेंट के दौरान चोटिल होने पर उन्हें सैलरी फुल दी जाती है। कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक अगर किसी वजह से ऑर्गेनाइजर टूर्नामेंट पूरा नहीं करवा पाता तब भी खिलाड़ी को पूरी सैलरी दी जाती है। अगर खिलाड़ी निजी कारणों से पूरा सीजन नहीं खेल पाता तो फ्रेंचाइजी उसे प्रोराटा बेसिस पर पे करेगी। इसी बीच 31 मैच नहीं खेलने वाले विदेशी खिलाड़ियों पर इसी क्लॉज के तहत सैलरी कट की जाएगी। स्पोर्ट्स डेस्क, khel varta।